कि हलो अब्रीवान नमस्ते और आप का स्वागत है मेरे आज की वीडियो में आज की वीडियो में हम करने वाले हैं एक गेम्प्ले वीडियो और वह गेम है serious Sam 4 अब शुरू करते हैं तो आपने हम प्षेंस के साथ और अप्षेंस में आपको 2 अप्षेंस मिलेंगे एक आपका ग्राफिक्स की है का पने हon खुआ छूह सकते हैं चुछ शुरुक्र करते हैं इस गेम का ग्राफिक्स. मोट से ही क्योंकि अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं आपको पता है हमेशा कि मैं ग्राफिक्स मोट को जेनरली प्रेफर करता हूं तो होफुली हम यह गेम के मोट को चेंज कर सकते हैं गेम के बीच में और गेम को री स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा तो शुरू करते हैं तो चलिए जब यह लोडिंग हो रहा है ना तब तक मैं आपको गेम की थोड़ी इंफोमेशन दे दूँ भाई यह एक फर्स परसन शूटर है जो 2020 में रिलीस हुई है इस डिवेलप बाइस्टूडियो कॉल क्रोएशियन एक स्टूडियो है जिसका नाम है क्रोटीम और इस सीरियस सैंप जो सीरीज है उसका ही एक भाग है पार्ट फॉर है इन फाक्ट यह प्रीक्वल है तो सीडियस सैंप 3 अब मैंने तो भाई कोई भी सीडियस सैंप की गेम्स खेले नहीं है तो मुझे पता भी निए कि इसकी स्टोरी किया और तो मैं यह पहले बार खेल रहा हू तो भाई लाइक और सबस्क्राइब तो बनता ही है यार तो लोडिंग ताइम तो थोड़ी सी ज्यादा थी लॉंगर थन यूश्वल मैं कहूंगा एंड स्पेशली एक ट्रीपल अ टाइटल भी नहीं है अच्छी वह एंग विए एक कुछीन से पर दो नहीं है यह विए भी टुचल थे विए काईब नहीं है वह बड़ा ही चीजी लाइन दोर यह है श्वाश्वा मैं वह लॉए बड़ा ही चीजी लाइन दोर आटाइड वाईट आटाइवक्ष्टर्ण दोर दोर सम्हां वाई फूर्ड़्ड जोर्द अब इन सब से मिलेंगे, जब से तो नमून से, लिए भीक लिए हुआ है विए अपका है में हीरो क्वालिटी अची है थाधि को यह काफी अच्छा है यह एट काफी अच्छा है गेम में अच्छा है आप कर फाइनले का बड़ा है जो उने करें दो कि अबएग को लोग एव एक पर एक जा रहा है मिख नहीं ना सब्सक्राइड आए अन्या सब्सक्राइड सम्सक्राइड अबर भॉड़की जाते कि जाएड प्रिजिए अन्या अच्छाएड अर्म जाएड दीए अधिडिए अदिए इस ना कि यह एक तरीके से आपको याद दिलाएगा एवेंजर्स एंड गेम की अगर यूण एवेंजर्स एंड गेम का कोई सस्ता वरचन होता तो शरायद आप बोल सकते हैं ऐसा दिखता मुझे बताई का कमें सेक्षिन में आपको भी क्या लगा कि एवेंजर्स की एंड गेम की जो लासीं तीज आप यहां पर थैनर्स के साथ बैटल करते हैं उसके तरह थोड़ा बहुत लग रहा था स्पेशली वो जो एलिंज इन स्काई में एट लुक्स लाइप अपना फाइन में तो I was surprised क्योंकि सबसे पहले तो यह उतनी ग्राफिकली इंटेंसिव गेम है नहीं जितनी मैंने खेली है I mean I've played more graphically intense games और उसकी भी लोड टाइम जो है वो इससे कम थी तो I'm surprised और Xbox series school use करने के बाद ना आपका बिल्कुल भी एकडम expectation रहेगा की लोड टांस कम हो तो I was surprised in a bad way बोल सकते हैं तो अब बताना है 92 आर्स एलियर अब ऑल्दो यह एक AAA title नहीं है मैं यह बता सकता हूं किस्ट यह जो ग्राफिक्स की जो quality है it's not bad at all I mean everything looks sharp काफी अच्छा लग रहें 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 character in your design say it is very unoriginal very generic we're gonna rendezvous with a priest yeah because he knows where to find the ark of the covenant yeah which contains the holy grail को alien artifact कर दिया क्या कर रहें आफ आपको इस लिए अख रहें रुट रहें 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 कि यह जो जो यह गम अशी है मैं एक्सपेक्नी कर रहा था कि lip movement इतना अच्छा होगा जो character animations लोन हैं हाला कि characters generic इने हैं बट वोई साथिए है तो टो एफ दो मुझे लगदें वो इ梁ट्टेश चिह वो इंतंशला है आ विए भी अटीज्ड चांग है और उन्हें लोगदाओ ज़िए लिए रिटेंग है I know this game's title is Serious Sam, but there is nothing serious about this game Everything is very funny So I think that we are finally going to play in the gameplay Actual gameplay, the first one I can say was Hulka-Pulka There were a lot of gameplay elements There was a lot of gameplay elements It looks very sharp The buildings are very sharp The buildings are in the ground The buildings are in the ground The wood, the car Everything is very sharp I will say Shadows, but I feel a little tricky Can you tell me? It's a little flicker, look at the shadows Look at the shadows In the t-shirt I mean, it looks very strange But apart from that, overall this game looks good I'm in the graphics mode I mean, it's a quality mode And I can say that it's 30 fps I mean, it's very smooth The experience is very good And there's sharpness I don't know how much resolution is I mean, it looks like It looks like it's very sharp It looks like it's very sharp It looks like it's a little bit It looks like it's a soft image It looks like it's very sharp And there's a sharpness I feel like it's a minimum 1440p But I'm not sure I'm not sure I have personal experience If you have information You have in the comments section So, let's go into the performance mode And then, let's see What happens to the performance mode What happens to the performance mode? Oh, no, there's no difference In the resolution But, yeah, you can't see the frame rate It definitely feels smoother So, in the performance mode It definitely feels smooth And it looks like the graphics mode And I see the graphics mode में जालता है अच्छी बात तो यह कि I can toggle between quality and graphics performance mode मुझे restart नहीं करना पड़ता है तो यह देखिए draw distance वो सब कफी अच्छा है यह quality mode पे है अभी and यह definitely 30 fps है without a doubt अब वापिस चलता है performance mode पे चलिए और अब देखते हैं ज्यादा difference नहीं है तो it is not a major drop in resolution but in terms of frame rates yes यह 100% मैं कहूंगा I mean smooth air कोई-कोई-सीन में तो मुझे लग रहा है 100% 60 fps पर again I'm not sure अगर आपके पास वह information है तो आप मुझे बता दिये का यह definitely smooth है performance mode में smoother than the quality mode और even in terms of the resolution नहीं ज्यादा sacrifice नहीं करता है resolution क्योंकि अगर आप textures को देखने हो आपेड पौड़ो के तो more or less the same अगर आप साथ निस को आप यह जाँ अगर भाई जो मन मैं बोल दो that is that is what is you know funny about this game नाम पर मन चाही का इस गें का सिर नाम के लिए ही है serious Sam इसकी जो गन शुटिंग है जो सर्वर जो फट रहते है वो काफी साटिस्वाइंग ता वो मैं पता सकता हूं सो शुटिंग इसका काफी अच्छा है और देखे इसका पाउ भी उड़िगा देखेगा बन वर्य नाइस क्वार्इंग है श्यॉटिंग जो इसके में जी चमेंख्ट आपकर आप की यांगज एफ तो अच्छी बार तो यह है कि चलिए एक 3rd person mode भी अवेलबल है तो अगर आप 3rd person के शौकीन है जैसे मैं हूँ यह क्या था या इतना घड़िया अनिमेशन इसको बस खड़े को के मार दियो इसको एक तुम घड़िया अनिमेशन और यह एक तुम इसा कोई एक शौकीन होता है कि एक बन्दा आपके एसा लगने जैसे एक बन्दा आपके बढ़िया और उसा आप बस आप नाप दियो अगर आपने नोटिस किया अगा मेरी कोई हेल्थ बार भी नहीं है क्योंकि इस अगर वापिस वै इतना घटिया किक बहुत ही घटिया अनिमेशन इस वरी स्टिफ अचली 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 मैं यह गें एक फर्स परसंगें है तो मेभी थर्ड परसंगें जो मोड है इस इस मोर लाइक कॉम्परमाइस बस नाम के लिए दे दिया है कि किक की जो अनिमेशन है क्योंकि भूई है यार इन क्यारक्टर का मूव्मेंट जो भाग रह ठीक है आइक जो जब वो गण यूस करता है आँ भागते सब्सक्राइब अब अधर साजीव लगता है इस डेफिनेटली नॉट में टो बीप्लेट अस एक थर्ड परसंगें मैं चेल रहा है कि भाई मुझे पसंदे थर्ड पर्सन मोड पर आइसा लग रहा है जैसे जो कोई पुदला नहीं होता है जो धागे से आप या रसी से जो पुदले को चंट्रोल करते हैं वैसा लग रहा है यह कुदला और रसी एक चीज तो है जो पुदला रहा है यह काफी अलग अलग ताइप की मिले अभी तक तो थीन थाइप ने नोटिस्के यह एक जो आप फेकते हैं अग मोटा सा बदा सा भी आगे अगे और यह यलो अलग जो भाग के आपके तरह पादा है तो कि अधरी शुर्ट पीर और तक में में अगे इंपरी ने चार्ड नेंगे ओद़ी प्रृट नेंचे थे दितल है तो इसलोग यह जोड़ी तो फिसम ए जगिए्ब कृब पर अज़गो यह ए जोड़ी आपादा ए जूड़ी आपशने यह ज़़ी आटेला आपरीव आफ तर्ड परसंट मोड भी ऐ इसे वहाई तर्ड ना रुड़ अजर यहाई प्रड़ तर्ड परसंट मोड भी घर भी सिर्डाइड एल लिए जा है जा इक फ़िछ ए ज्ट आफ उर यहाई नरहाई ल में अपर जो स्विछ नहीं जाएं वो यह जो भी आफिट है अक मैंका एफ ठाख ब्याटियोग नहीं है कि अब अब न्यामीज़ वखत लो तो यह सब्सकेज़न I know it's a little gory and a little violent, but this is a video game I mean it's a little bit in the real look at the jump again, so bad from the back, look how much it is, standing up like that, I mean anything oh again, wow, very convenient I mean, there is no health bar in easy mode, so whatever you do, definitely you will not die and if you have noticed, the ammo in easy mode is unlimited in easy mode it's like a god mode you know, first of all, there was a cheat codes and you can use the cheat codes and you can access the god mode so this is very much like that god mode I have switched over to first person so yeah, it's satisfactory when you take down the enemies definitely satisfactory but I mean because so far, you know the gameplay I will say it's the same I mean there is nothing different and bandook is just a pistol but you know, it's a shooter game so I am sure shotgun, rifle or different types of bandook will be able to get you I am 100% confident but now it's just a pistol and if you are watching it's 15 minutes there is no change in the gameplay it's the same you are going from one area from the other area enemies come to your side you have to kill enemies and the other area and the other area with the news in the ongoing Tunguska offensive the EDF troops are being pushed back further toward Irkutsk meanwhile we are 4 weeks into the occupation of France and we are starting to get reports of local resistance I mean as far as a game goes even though this is not a AAA title but I will say that the graphics are pretty good I mean for a game like this I didn't expect it that you're up I was pleasantly surprised so it's not a bad game to look at but in terms of the gameplay so far 15-16 I already feel that the same thing is going to happen and I don't know how long the story campaign is if the story campaign is 8 or 10 hours I am sure I am going to be a little bored I mean because the same thing has to do run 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 I know I know in all games but variety comes you know I mean you can upgrade and all that stuff weapons upgrade new moves the RPG games generally but in this game so far the same I mean I am sword and that's it it's very straightforward in fact that I know many games in early 2000s that are that are because games were very straightforward and very simple so although this looks like a game from 2020 so its texture quality its character design animation I don't know the character's texture level sharpness etc it's quality wise but in terms of the gameplay it feels like a very old game it feels like a very old game it feels like a early 2000s a game and a game remastered version and release I mean my personal experience is that I think it feels like so so like I was telling you there was a pistol there was a shotgun and there is a new weapon and I am sure there will be more I mean the game started a big big what is a band that is that that enemy variety is obviously good I mean 4 different types of enemies have come across yeah 4 different types for sure this is very satisfactory I mean I know it's very gory but it's mindless fun I mean I mean when you play such games when you play with friends maybe when you get drunk or when you play such a game when you play such a game when you play the world maybe and if you haven't got any game I can play only one game then I will play this game because I am 100% sure knowing myself one other enemy type see so now 5 different types so that you have to give them the credit that the enemy types took a lot of variation and they have to take a lot of variation okay so like I was bored I mean my experience I think I will be bored for about 2 hours I mean after playing so many games I have so much experience that when I play this game for 15-20 minutes I get to know what I can expect from this game this doesn't mean that this game is only bad I mean that's not I mean there are a lot of funny one-liners and things if you are a fan of B-grade movies I don't know why you will be but if you are sometimes we say it's so bad that it's good so if you are a fan of B-grade movies then maybe this game might be good because it feels like a B-grade movie and so far I feel repetitive and because this game if you want to play on PlayStation it's available on PlayStation 5 Series X and S but Series X and S is that it's available in Game Pass so you don't have money to take this game if you want to play download it if you want to play if you want to play it's good if you want to play delete it but you don't have money to take this game and in that case I will say I am finding it hard to recommend it if you want to pay for money to take it then I will say only buy if I sell this for a lot of money like if you get it in 300 or 500 then go and buy it it's not worth buying it even if it's like 1200 or something like that it's not worth buying it at that price वर में अपना परस्नल एक्सपिरेंस शेर करा रहां वर्वल शापनेस वाइस इस फाइस एविए एज जा अट रहे सिर्फ यार देवार लाइन अगल आपिशने के बीच में पाफी फणी तो अगर आपको comedy warmly पसंदे आपको शायदी अच्छा लगेगा आप अप्रिशेट करेंगे इसको तो गेम इतना भी बुरा नहीं है पर यून मेरे हिसाब से for the type of games that I play मैं जानता हूँ कि मैं बोर हो जाओंगा in the next two hours तो अगर आपके पास Xbox Xbox है तो गेम पास में से ट्राइब कीजिए यार वैसे भी इंग्लूरेट है there's no harm, right? और मुझे भी बताएगा एक बर आप ट्राइब करेंगे तो let me know you know what your thoughts are और वैसे भी अगर आपके कोई comments हो, इस गेम को लेकर के आप comments में दाल दीजेगा, कोई सवाल हो, पूछ दीजेगा, जवाब में जल से जल दे दुमा, as always and let me know, अगर आप और कोई गेम की gameplay देखना चाहते हैं, तो let me know in the comment section, मैं कोशिश करूँगा कि आप तक वो gameplay में पहुंचा दू एक और enemy type, so already 6-7, 7 types of enemies now, so quite good here, that is good, तबहीं आज के वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, like और subscribe ज़रू दबाजिएगे, पिस मेरे चैनल को ग्रोने में help करता है, और मैं आप तक और वीडियो लेकर के आ सकता हूँ, and a bell icon भी ज़रू दबाजिएगा, ताकि जब भी मैं अ take care, stay safe, and may god bless you all झाल, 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 झाल